दोस्तों, आज की वीडियो में मैं कंपेयर करने वाला हूं Noise Two हेडफोन को hammer bash max के साथ, और ये कंपैरिजन काफी कमाल का होने वाला है क्योंकि दोनों ही हेडफोन आपको अंडर टू थाउजेंड रुपीज मिलते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि 2000 के अंदर इन दोनों हेडफोन में से कौन सा हेडफोन बढ़िया है आपके लिए। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो बस आप वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो यार वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं Noise Two हेडफोन की। अब अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइनिंग की बात करें तो कंप्लीट यहाँ पर प्लास्टिक और मेटल की बिल्ड से इसे बनाया गया है और ओवरऑल जो आपको डिज़ाइनिंग मिलती है वो ऑन the year आपको देखने के लिए मिलती है। एंड अगर इसकी कुशनिंग की बात करें तो जैसे कि आप देखेंगे काफ़ी बढ़िया यहाँ पर कुशन यूज़ में लिया गया है और अंदर की तरफ भी क्लोथिंग मटेरियल आपको मिल जाता है। सारे जितने भी इसके कंट्रोल्स आपको मिलते हैं वो हेडफोन की लेफ्ट साइड में आपको देखने के लिए मिलते हैं। और वन बाय वन करके अगर मैं बताऊँ, सबसे पहले आपको माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट मिलता है, फिर पावर ऑन ऑफ मिलता है और इसी की मदद से आप प्ले पॉज कर पाएंगे, कॉल को एक्सेप्ट रिजेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन मिलता है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको फॉरवर्ड बैकवर्ड कर सकते हो। और उसके बाद आपको मोड बटन मिलता है और इसके अंदर आपको चार मोड मिलते हैं, ब्लूटूथ मोड मिलता है, ऑक्स मिलता है, एसडी कार्ड और साथ ही साथ एफएम मोड। उनमें आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो मोड बटन की मदद से। उसके बाद आपको एलईडी लाइट इंडिकेटर मिलती है, माइक्रोफोन यहाँ पर मिलते हैं, टाइप सी चार्जिंग के लिए स्लॉट मिलता है और यहाँ पर ऑक्स मिलता है। तो दुनिया भर के सारे कनेक्टिविटी ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए हैं। एंड अगर इसकी हिंज क्वालिटी की मैं बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की मेटल लगाई गई है जो कि इसे काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल बनाता है और इसे आप हेड साइज़ के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो और फोल्ड हो जाता है, कंप्लीटली छोटा सा बन जाता है, तो काफ़ी पोर्टेबल भी ये हेडफोन रहता है एंड काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। एंड अगर इसके वेट की बात करूँ तो 187 ग्राम का इसका कंप्लीट वेट आपको मिलता है। तो ये तो होगी सारी इसकी ऊपर ऊपर की डिटेल्स। अगर मैं यहाँ पर इसकी स्पेसिफिकेशन में जाऊँ तो इसके अंदर आपको मिलता है 40 एम एम के ड्राइवर, साथ ही साथ इसका प्लेबैक आपको 50 आवर्स का मिलता है। चार्जिंग टाइम आपको लगेगा दो घंटे विद टाइप सी। अगर कनेक्टिविटी की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया ब्लूटूथ 5.3 लेटेस्ट मिलता है, एसडी कार्ड का कनेक्शन है, साथ ही साथ ऑक्स की कनेक्टिविटी आपको मिलती है, एफएम आपको मिलता है। चार मोड आपको यहाँ पर मिलते हैं जिनमें आप चूज़ कर सकते हो। गेमर्स के लिए स्पेशली यहाँ पर लो लेटेंसी मिलती है 40 एम एस की, I P X five rating मिलती है, तो वाटर स्प्लैशेस से भी ये सेफ रहेगा, जिम में भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ये आपको सारी स्पेसिफिकेशन मिलती है इसी Noise Two हेडफोन की। एंड अगर एट the end इसकी प्राइसिंग की बात करें तो करंटली अमेजोन पे ये उन्नीस सौ निन्यानवे में सेल हो रहा है। अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो नीचे आपको लिंक्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं next hammer bash max headphone की। अब अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइनिंग से शुरुआत करें तो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड आपको यहाँ पर मिलती है। ओवरऑल जो प्लास्टिक है वो काफ़ी हार्ड आपको मिलती है, तो ड्यूरेबल इसे बनाता है। बट अगर साइड बाय साइड कंपैरिजन करें तो हिंजेस क्वालिटी से शुरुआत करेंगे तो यहाँ पर आपको हिंजेस काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। और ये मुझे तो पर्सनली प्लास्टिक लग रहा है, अंदर से हम कह नहीं सकते ब्रांड ने क्या लगाया है। बाकी ओवरऑल आपको काफ़ी बढ़िया प्लास्टिक यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। कुशन सपोर्ट की बात करें तो कुशन आपको काफ़ी बढ़िया देखने के लिए मिलते हैं। एंड अगर आप साइड से देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा कम्फी आपको कुशन देखने के मिलते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं लॉन्ग सेशन टाइमिंग में जब भी आप इसे यूज़ करेंगे उस चीज़ में।
हेड सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिलता है, क्लोथिंग मैश अपर साइड में दी गई है जो कि कहीं ना कहीं से प्रीमियम बनाता है। बटन्स की बात करें तो हेडफोन के राइट साइड में आपको केवल एक बटन मिलता है, आपको एक बटन मिलता है जिसकी मदद से आप पावर ऑन ऑफ कर सकते हो, ट्रैक को आप यहाँ पर प्ले एंड पॉज कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है एक एलईडी लाइट इंडिकेटर एंड ये जो एरिया आपको मिलता है दोस्तों ये है इसका सारा टच सेंसिटिव एरिया और इसकी मदद से आप ट्रैक को फॉरवर्ड कर सकते हो, बैकवर्ड कर सकते हो, वॉल्यूम इंक्रीज कर सकते हो, डिक्रीज कर सकते हो। बस आपको इस तरीके से स्लाइड करना है और यही इसका काफ़ी बढ़िया फीचर आपको मिलता है कि ये पूरा कंप्लीटली टच ऑपरेटेड हेडफोन आपको मिल जाता है। तो ये हेडफोन आपको 200 ग्राम का मिलता है एंड लुक्स इसकी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है और कहीं ना कहीं काफ़ी बढ़िया देखने में लगता है। एंड जब भी आप इसे वियर करोगे तो काफ़ी ज़्यादा स्लीक इसकी हाउसिंग होने की वजह से काफ़ी बढ़िया लुक्स इसकी निकल के आती हैं। ये तो हो गई ऊपर की बात। अब अगर इसकी सारी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको 40 एम mm के ड्राइवर मिलते हैं जो कि डीप बेस ड्राइवर हैं। साथ ही साथ आपको प्लेबैक मिलता है 18 आवर्स का, चार्जिंग टाइम आपको 3 आवर्स का मिलता है विद टाइप सी, बैटरी आपको 500 सौ एम एच की मिलती है। कनेक्टिविटी में आपको ब्लूटूथ 5.3 मिलता है जिसकी रेंज 10 मीटर है। बाकी कोई और अदर कनेक्टिविटी ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिया गया है। I P x three मिलता है जो कि इसे पानी के स्प्लैशेस से बचाएगा, तो आप जिम वर्कआउट में भी इसे यूज़ कर सकते हो, वहाँ कोई इशू नहीं आएगा। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया फुली टच ऑपरेटेड ये हेडफोन आपको मिल जाता है। तो ये है सारी डिटेल्स इसी hammer bash max की। अब अगर इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो 1999 में ये हेडफोन भी आपको मिल जाता है। एंड अगर आप इसे परचेज करना चाहते हो तो इसके LINKS भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब दोस्तों दोनों हेडफोन साइड बाय साइड रख लिए मैंने ताकि आपको इजीली पता चल जाए कि कौन सा हेडफोन किस यूज़ से आता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि दोनों ही हेडफोन की जो मैन्युफैक्चरिंग हुई है या फिर आप कह सकते हो जो टारगेटेड ऑडियंस है वो अलग तरीके की आपको मिलती है। एक तरफ आपको मिलता है Noise Two जो कि टारगेट करता है उन ऑडियंस के ऊपर जो कि कंप्लीट रिच साउंड एक्सपीरियंस पसंद करते हो और साथ ही साथ यहाँ पर मल्टीपल कनेक्टिविटी ऑप्शन मिले। दूसरी तरफ जो hammer bash max में आपको मिलता है वो टारगेट करता है उस टाइप की ऑडियंस पे जो कि केवल कंफर्ट म्यूजिक लिसनिंग प्रीफर करते हैं। Noise Two के अंदर आपको मिलती है शार्प ट्रेबल, साथ साथ वोकल्स आपको क्लियर मिलते हैं, बेस थम्पी आपको मिलता है। डिस्टोर्शन की बात करें एंड अगर क्रैकल की बात करें तो वो आपको कोई भी नहीं मिलता है। बेस्ट म्यूजिक एक्सपीरियंस आपको 80 टू 90% वॉल्यूम पे मिलता है। एंड जैसे कि मैंने आपको कहा लाउडनेस काफ़ी रिच आपको मिलती है, तो 80 टू 90% वॉल्यूम पे ही बेस्ट इसका म्यूजिक एक्सपीरियंस मुझे पर्सनली लगा। अब अगर कुछ प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो ये आपको थोड़ा लेस कंफर्ट मिलेगा लॉन्ग सेशन के अंदर, केवल शॉर्ट सेशन ड्यूरेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि ऑन ईयर आपको मिलता है, थोड़ा सा प्रेशर आपके ईयर्स के ऊपर होगा। एंड अगर इसके कुछ प्रोज की बात करें तो गाइस प्रोज इसके अंदर काफ़ी सारे हैं। सबसे पहले तो आपको मल्टीपल कनेक्टिविटी ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं, ब्लूटूथ, ऑक्स, एसडी कार्ड सभी मिलते हैं। साथ साथ पोर्टेबल डिजाइन आपको मिल जाता है। लो लेटेंसी यहाँ पर दी गई है स्पेशली गेमिंग के लिए 40 एम एस की। एंड यहाँ पर बहुत बड़ा प्लेबैक आपको मिलता है 50 आवर्स का। तो ये कुछ आपको प्रोज मिलते हैं Noise Two हेडफोन के अंदर। दोस्तों अगर बात करें hammer bash max के म्यूजिक एक्सपीरियंस की तो ट्रेबल आपको यहाँ पर बैलेंस मिलता है, ओवर क्रिस्पीनेस नहीं है। वोकल्स आपको बिल्कुल क्लीन यहाँ पर मिलते हैं, क्लियर आप बोल सकते हो। बेस जो है आपको डीप मिलता है, डिस्टोर्शन और क्रैकल इसमें भी आपको कोई भी नहीं मिलता है। बाकी अगर इसके बेस्ट म्यूजिक एक्सपीरियंस की बात करें तो 90% वॉल्यूम पे मुझे काफ़ी बढ़िया आप म्यूजिक एक्सपीरियंस लगा, क्योंकि ओवरऑल आपको स्मूथ म्यूजिक यहाँ पर मिलता है। एंड जो कि अगर एक लाइन में बताऊँ तो अगर आप सॉफ्ट म्यूजिक लवर हो तो ये हेडफोन आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अब अगर इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहला कॉन आपको ये मिलता है कि इसके अंदर कोई भी डेडिकेटेड गेमिंग मोड आपको नहीं मिलता है। बट गाइज मैंने इसका गेमिंग टेस्ट यहाँ पर किया है, एज सच मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई, बेशक यहाँ पर गेमिंग मोड कोई भी मेंशन नहीं था, बट आपको गेमिंग परफॉर्मेंस ठीक ठाक यहाँ पर मिलती है, तो कैजुअल गेमिंग आप यहाँ पर इसकी मदद से कर सकते हो। दूसरा कॉन मुझे इस हेडफोन को लगा कि यहाँ पर कोई भी ऑक्स मोड आपको नहीं मिलता है। वैसे तो 2023 चल रहे हैं, सभी ब्लूटूथ डिवाइसेज ही यूज़ करते हैं, सभी डिवाइसेज मोस्टली ब्लूटूथ कनेक्शन ही प्रीफर करते हैं, बट यहाँ पर अगर ऑक्स कैपेबिलिटी आपको मिल जाती है तो वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर रहता। तो पहले प्रोज की बात करें तो वो आता है इसका कंफर्टेबल डिज़ाइन, तो गाइस लॉन्ग सेशन में आप इसे यूज़ कर सकते हो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। दूसरा आता है इसका टच फीचर, तो यार टच कहीं ना कहीं हेल्पफुल होती है काफ़ी ज़्यादा, आपको बटन ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आपको प्ले करना है, पॉज करना है, आपको डायरेक्टली स्लाइड करना है किसी भी म्यूजिक को फॉरवर्ड बैकवर्ड करने के लिए, वॉल्यूम के लिए, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। धीरे धीरे यूज टू होंगे इस टैग से हम, तो यहाँ पर इसे ईजी टू यूज़ हम हो जाएंगे। प्रोज की बात करें तो यहाँ पर थोड़ी बहुत गेमिंग आप कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया डेडिकेटेड यहाँ पर कोई मोड नहीं है, बट कैजुअल गेमिंग आप यहाँ पर कर सकते हो। एंड फोर्थ अगर प्रोज की बात करें तो वो आता है इसका स्लीक डिज़ाइन, जैसे कि मैंने आपको कहा मुझे इसका डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया लगा, जो आपको काफ़ी कम हाउसिंग डिज़ाइन देखने के लिए मिलता है, इतना सारा तो इसके अंदर कुशन ही आपको मिल जाता है, बाकी छोटी सी हाउसिंग एंड काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में जब भी आप पहनते हो, तो ये कुछ प्रोज आपको मिलते हैं। बाकी दोनों ही हेडफोन यहाँ पर 1999 के अंदर सेल हो रहे थे, 2000 के अंदर ये दोनों ही हेडफोन काफ़ी बढ़िया वैल्यू प्रोवाइड करते हैं।
सो गाइस अब जो ऑडियो आप सुन रहे हो वो आपको hammer bash max के माइक्रोफोन से सुनने के लिए मिल रही है। अब इसके बाद मैं स्विच करूंगा Noise Two के हेडफोन में, ताकि आपको क्लियरली डिफरेंस पता चल जाए कि दोनों ही हेडफोन के माइक्स किस तरीके से वर्क करते हैं।
तो गाइस अब जो ऑडियो आप सुन रहे हैं वो आपको Noise Two के माइक्रोफोन से सुनने के लिए मिल रहा है। मैंने दोनों ही हेडफोन के माइक्रोफोन सैंपल आपके साथ शेयर कर दिए हैं एंड I hope आपको अच्छा खासा डिफरेंस पता चल गया होगा दोनों ही हेडफोन के माइक्रोफोन किस तरीके से वर्क करेंगे जब भी आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर्स के साथ बात करेंगे।
Cover me! No mercy!
Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
Dead! Cover me!
बाकी गाइज अब अगर मैं बात करूं कि दोनों ही हेडफोन में से आपको कौन सा हेडफोन परचेज करना चाहिए, तो दोस्तों देखो सिंपल सी बात है, अगर आपको यहाँ पर म्यूजिक रिचनेस पसंद है, साथ साथ आपको डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी चाहिए, तो आप Noise Two की तरफ जा सकते हैं। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये ऑन द ईयर हेडफोन आपको मिलता है, ठीक है। अब अगर आपको यहाँ पर केवल म्यूजिक एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया पसंद है, स्मूथ म्यूजिक पसंद है, साथ साथ आपको टच फीचर भी चाहिए एंड कंफर्टेबल डिज़ाइन चाहिए तो आप यहाँ पर इसकी तरफ जा सकते हो।
तो गाइज आई होप आप दोनों ही हेडफोन के कंपैरिजन में समझ गए होंगे कि आपके लिए दोनों में से कौन सा हेडफोन बढ़िया है। वैसे अगर मैं पर्सनली बताऊं तो दोनों ही हेडफोन अपनी अपनी प्राइस रेंज में काफी बढ़िया वैल्यू प्रोवाइड करते हैं। एंड अगर आपको ये परचेज करने हैं तो नीचे आपको लिंक मिल जाएंगे, वहां से आप परचेज कर लेना। गाइस सारी डिटेल्स यहाँ पर आ रही है हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स की, आप वहां पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह की कमाल की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर देना। फिर मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।